Hello students, welcome to my channel Commerce Notes. आज हम business economics का एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर करने जा रहे हैं। क्वेश्चन है हमारा output is always equals to income, explain. तो ये क्वेश्चन एज इट इज आता है, हमें स्टेटमेंट में पूछा जाता है स्टेटमेंट वाइज, और इसे हमें एक्सप्लेन करना होता है। तो अगर ये आ जाए तो इसे कैसे अटेम्प्ट करना है वो हम देखेंगे। इससे पहले हमने बहुत सारे economics के क्वेश्चन किए हैं, चैनल पर प्लेलिस्ट पड़ी है, आप चेकआउट कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होगा, उसको ज्वाइन कर सकते हैं पीडीएफ के लिए। तो क्वेश्चन में हमें ये बताना है कि output is always equals to income, explain. तो जितना आउटपुट होता है वो क्या है, कहीं ना कहीं इज इक्वल्स टू होता है, बराबर होता है किसके, Income के। तो यही हम इसमें एक्सप्लेन करेंगे। तो क्या लिखा है कि सबसे पहले इसको एक एग्जांपल से समझते हैं, ठीक है। Imagine a town where everyone work and make things. तो एक इमेजिन करिए एक टाउन है जहाँ पे हर कोई क्या है, काम कर रहा है, ठीक है, चीज़ें बना रहा है, ठीक है, हर कोई वर्क कर रहा है और वर्क कर रहा है तो मतलब कुछ ना कुछ चीज़ें बना रहा होगा, लाइक पिज़्ज़ा बना रहा होगा कोई, कोई क्लोथ बना रहा होगा, कोई टॉय बना रहा होगा, कुछ ना कुछ बना रहा होगा, ठीक है। अब जो टोटल अमाउंट ऑफ स्टफ है they make is called output. अब वो जितना बनाएंगे, ठीक है, अगर मान लो किसी पर्सन ने पिज़्ज़ाज बनाए, किसी ने क्लोथ्स बनाए, किसी ने टॉयज़ बनाए, तो ये सारा का सारा जो भी टोटल निकलेगा, ठीक है, उसे हम क्या बोलते हैं, आउटपुट बोलते हैं, ठीक है। Now think about how people get money. अब ये सोचो कि कैसे जो पीपल हैं, ये जो बनाने वाले लोग हैं इन चीज़ों को, आउटपुट बनाने वाले जो लोग हैं, ये मनी कैसे बनाते हैं या मनी कैसे क्रिएट करते हैं, ठीक है, कैसे कमाते हैं। तो they get paid for the work they do. तो जो उन्होंने आउटपुट बनाया, जो उन्होंने काम किया, उसके लिए उन्हें क्या मिलता है, पैसे मिलते हैं। The payment, और जो उसके रिटर्न में उनको मिल रहा है उसे क्या बोलते हैं हम, Income बोलते हैं, ठीक है। तो सिंपल आइडिया क्या है इस पूरे के पूरे स्टेटमेंट में, तो बोल रहे हैं कि जो टोटल अमाउंट ऑफ मनी है पीपल अर्न करते हैं, जिसे हम Income बोलते हैं, वो ऑलवेज सेम होती है जितना टोटल अमाउंट ऑफ उन्होंने क्या है स्टफ बनाया है, मतलब जो आउटपुट बनाया है। तो इस स्लाइड में हमें एक सिंपल लैंग्वेज में पता लग गया कि अगर जो पर्सन है डिफरेंट डिफरेंट वो क्या है आउटपुट बनाएंगे तो उसके बदले उन्हें क्या मिलेगी, Income मिलेगी। तो जितना आउटपुट बनाया उन्होंने उसी हिसाब से क्या है उनको उतनी Income मिलेगी। तो इसीलिए जो स्टेटमेंट थी कि जो आउटपुट है वो ऑलवेज इक्वल्स टू Income होता है, एक्सप्लेन करिए। तो यहाँ पे हमने पहले उसको एक्सप्लेन किया कि आउटपुट क्या होता है, Income क्या होता है, और फिर अगर वो आउटपुट बनाएंगे तो उसके बदले उन्हें क्या मिलती है, Income मिलती है। सिंपल आइडिया ये था इसका। नेक्स्ट देखते हैं हम, people work and get paid. People काम करते हैं और उसके बदले उन्हें क्या है, पेमेंट मिलती है। तो when people in the town make things, जब वो टाउन में क्या है काम करेंगे, ठीक है, चीज़ें बनाएंगे, आउटपुट बनाएंगे, they get paid for their work, उनको उनके काम के लिए पैसा मिलेगा। इस पेमेंट को हम Income बोलते हैं। पीपल स्पेंड their Income. अब क्या है, जो वो उनकी Income है, जो उनकी मनी है, वो क्या है, उसको खर्च भी करेंगे। तो क्या बोल रहे हैं, with the money they earn, जो मनी उन्होंने अर्न किया, people buy things they need और लाइक, जो उन्होंने अर्न किया उससे वो वो चीज़ें खरीदेंगे जो उनको पसंद है, जो वो चाहते हैं, ठीक है। अब जो स्पेंडिंग है इसे क्या बोलते हैं हम, जो उन्होंने स्पेंड किया चीज़ों को लेने में उसे बोलते हैं हम consumption, ठीक है। फिर बिजनेस इन्वेस्ट क्या होता है, some of money goes back into the business. कुछ मनी क्या है बिजनेस में वापस आ जाती है, they uses it to buy more machines. Business क्या करता है, उस मनी को मोर मशीन को परचेज करने में क्या लगा देता है, जैसे कि हायर मोर वर्कर इसमें लगा देता है, एंड मूव करता है इवन मोर स्टफ, और चीज़ें भी बनाने की कोशिश करता है, ठीक है।
This spending on making more thing is called investment. अब जब ये ज़्यादा चीज़ें बनाने की कोशिश में क्या है, इसको क्या बोलते हैं, investment बोलते हैं। फिर गवर्नमेंट स्पेंड मनी, अब क्या बोल रहे हैं, गवर्नमेंट भी स्पेंड करती है मनी। जो कह रहे हैं कि जो टाउन की गवर्नमेंट होगी वो ऑल्सो स्पेंड करेगी मनी, ठीक है, जैसे कि रोड्स हो गए, स्कूल्स हो गए, इनको बनाने में, ठीक है। तो जो स्पेंडिंग उन्होंने की उससे क्या है, ये कह सकते हैं this spending is a part of total output. तो जो टोटल आउटपुट हम निकाल रहे हैं ना कि कितना क्या चीज़ें बनी, उसमें क्या है ये चीज़ भी आती है। Then dealing with other town, sometime जो टाउन है वो सेल करता होगा अपनी चीज़ें किसी दूसरे टाउन को, उनसे बाय भी करता होगा, है ना, उनको सेल भी करता होगा, ये अफेक्ट करता है हमारे टोटल, अ, Income को, ठीक है। तो ये हमने देखा कि कौन-कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो क्या है हमें, अ, ये कह सकते हैं ध्यान में रखनी होती है। जैसे पीपल काम करेंगे तो उन्हें क्या है पेमेंट मिलेगी, फिर पीपल उस पेमेंट से क्या करेंगे, स्पेंड भी करेंगे, जिसे हम consumption बोलते हैं। Then business है, business भी क्या करते हैं, अ, कुछ जो पैसा होता है उसे सेव करके क्या इन्वेस्ट कर देते हैं। फिर गवर्नमेंट भी स्पेंड करती है, ठीक है, और फिर क्या है, और जो टाउन है वो डील करेगा अदर टाउन से भी। तो अब हम इसमें कंक्लूजन देखें तो क्या बोल रहे हैं, when you add up all the money people earn by making and selling output. तो जब आप प्लस कर दोगे ऊपर जो हमने पढ़े ना कि कौन कौन क्या है मनी को स्पेंड करता है, ठीक है, तो क्या है when you add up all the money people earn by making and selling things, तो आउटपुट को बनाने में और बेचने में जितना भी क्या है मनी लगी उससे अगर आप आउट, uh, वो कर दोगे, आउट मतलब ये आउटपुट को बनाने में जो भी वो कर दोगे, अगर इसको प्लस कर दोगे, it is the same as total income in the town, तो वो उतनी ही निकल के आएगी जितनी क्या है Income है उस टाउन की, ठीक है। तो दोबारा से मैं बोल रही हूँ, क्या बोल रहे हैं, आपको प्लस करना है जितनी भी मनी पीपल ने अर्न किया आउटपुट बना के, उन सबको, मतलब जितने भी लोग थे उन्होंने जो भी आउटपुट बनाया उससे जितनी भी ये कह सकते हैं जो भी आउटपुट है उसको अगर आप उसको प्लस कर दोगे, ठीक है, वो मनी को प्लस कर दोगे तो वो बराबर आएगी जितना उस आउट वो जो टाउन है उसके उसने मतलब वहाँ के लोगों ने क्या किया था, अर्न किया था। That's why we से, तभी हम बोलते हैं कि जो आउटपुट है वो ऑलवेज इक्वल होता है Income के। It is like saying all the money people make, इसका मतलब यही हो गया कि जितनी भी मनी है जो पीपल ये कह सकते हैं अर्न करते हैं, it's just the same as all the stuffs they produce, वो उसके बराबर होता है जितना उन्होंने क्या प्रोड्यूस किया और जितना उन्होंने सेल किया एट the end, ठीक है। तो अब इसको और कैसे लिख सकते हैं, बोल रहे हैं जो स्टेटमेंट है output is always equals to income is a fundamental concept है ये मैक्रो economics का, पर्टिकुलरली क्या है इसको हम national Income में यूज करते हैं, ठीक है। And it is often express using the equation, तो इसको इस इक्वेशन के थ्रू क्या है हम वो करते हैं, जैसे कि वाई है, वाई रिप्रेजेंट क्या करता है हमारा टोटल आउटपुट या फिर Income कितनी है इकॉनमी में। अब इसको कैसे निकाल सकते हैं हम, सी कुछ लोग consumption करेंगे उस Income से, ठीक है, कुछ लोग क्या है उसी Income से investment भी करेंगे, ठीक है, गवर्नमेंट भी स्पेंड करती है मनी, और क्या है एक्स से क्या है हमारा एक्सपोर्ट और एम से क्या है हमारा इंपोर्ट, तो हम यहाँ पे क्या है नेट नेट एक्सपोर्ट्स लेते हैं, ठीक है। तो consumption हो गया, investment हो गया, गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर हो गया एंड नेट एक्सपोर्ट्स, इन सबको प्लस कर देते हैं तो वो किसके बराबर आएगा हमारा Income ऑफ the economy के या फिर आउटपुट ऑफ द इकोनॉमी के बराबर आएगा, ठीक है। तो ये थी हमारी इक्वेशन, ये आपको बतानी है। और ये क्या क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं सारे के सारे, ये कह सकते हैं सी आई जी और ये एक्स माइनस एम, जो क्या है एक्स यहाँ पे डिनोट कर रहा है हमारा एक्सपोर्ट्स को, हम डिनोट कर रहा है हमारा इंपोर्ट को, ठीक है। तो ये सारा आपको लिखना है। नेक्स्ट है द इक्वेशन असर्ट दैट, जो इक्वेशन है ये हमें ये बताती है कि जो टोटल आउटपुट है जो वाई लिया है हमने वो इकोनॉमी का, वो क्या है सम टोटल होता है किसका, consumption का, investment का, गवर्नमेंट स्पेंडिंग का और नेट एक्सपोर्ट्स का, ठीक है। This is based on the idea, ये इस बेस्ड है आइडिया के कि every unit of output produce, जितना भी आउटपुट क्या है प्रोड्यूस होता है हमारी इकोनॉमी वो इवेंचुअली बाद में जाके क्या हो जाता है बिकम समवन्स Income, वो किसी ना किसी की क्या बन जाता है Income बन जाता है। उसके बाद है यहाँ पे जो हमने पढ़े सी आई जी, ठीक है, और नेट एक्सपोर्ट्स, तो इनको भी हमें एक्सप्लेन करना पड़ता है। जैसे consumption हो गया, consumption क्या होता है, जब गुड्स और सर्विसेज क्या प्रोड्यूस की जाती है, हाउस होल्ड अर्न करते हैं Income, ठीक है, वेजेस के फॉर्म में, सैलरी के फॉर्म में, प्रॉफिट के फॉर्म में, ठीक है, और इन रिटर्न उन्हें Income मिलती है, ठीक है, उससे फिर वो कंज्यूम करते हैं गुड्स और सर्विसेज को। फिर investment में देख लेते हैं हम, फर्म इन्वेस्ट, फर्म क्या करती है, इन्वेस्ट करती है कैपिटल गुड्स में, ठीक है, और अदर प्रोडक्टिव एसेट्स में, ताकि वो प्रोड्यूस कर सके मोर गुड्स एंड सर्विसेज को। जो investment है कॉन्ट्रीब्यूट करता है इकोनॉमी के आउटपुट में, एंड क्या है, Income बनती है किसी ना किसी की, ठीक है। नेक्स्ट है गवर्नमेंट स्पेंडिंग। जब गवर्नमेंट स्पेंड करती है मनी गुड्स एंड सर्विसेज में, तो क्या है, वो किसी ना किसी की Income बनती है, ठीक है, individual की भी बनती है Income, बिजनेसेस की भी बनती है Income, तो ये प्रोवाइड करती है गुड्स और सर्विसेज, जो भी आ, मतलब या तो individual की बनेगी Income या तो business की, जो क्या है गुड्स एंड सर्विसेज प्रोवाइड करवा रही है। देन है नेट एक्सपोर्ट। नेट एक्सपोर्ट क्या होता है, एक्सपोर्ट्स माइनस इंपोर्ट्स, ठीक है। तो एक्सपोर्ट क्या होता है, गुड्स और सर्विसेज जो हमने सोल्ड किए हैं अदर कंट्री को, और इंपोर्ट क्या होते हैं, गुड्स एंड सर्विसेज जो हमने बाय किए हैं अदर कंट्री से, ठीक है। तो इनका हम क्या है नेट ले लेते हैं। नेक्स्ट है, तो यहाँ पे लिखा है the idea is that every unit of output. इसमें क्या देखते हैं कि जो एवरी यूनिट ऑफ आउटपुट है वो इवेंचुअली क्या है, किसी ना किसी की Income बन जाती है। तो अब लास्ट में हम फाइनली इसकी समरी देख लेंगे, क्योंकि समरी आपको लिखनी होती है। तो क्या बोल रहे हैं, when you add up all the money people earn, तो जब हम क्या है एड अप कर देंगे सारी की सारी मनी जो पीपल ने अर्न की है सेलिंग थिंग्स, आउटपुट को बेचते बेचने के लिए, मतलब जो बेचा उन्होंने उससे जो भी ये कह सकते हैं मनी उन्होंने अर्न की है उसको ऐड कर दो, इट इज़ अ सेम। तो वो कैसे निकल के आएगी, वो सेम निकल के आएगी टोटल Income उस टाउन की, ठीक है। दैट्स वाई इसलिए हम बोलते हैं output is always equals to income. It is like saying, तो ये वही स्टेटमेंट होगी कि all the money people make is just the same as as all the stuffs they produce and sell in the end. तो जितना उनकी मनी होगी वो उतनी होगी जितना उन्होंने आउटपुट बनाया था, एंड लास्ट में जाके क्या है वो जो आउटपुट होता है वो क्या हो जाता है, सेल हो जाता है, ठीक है।